सबसे पहले छोटी दिवाले की हार्दी शुब का अबना है फ्रेंड आप मेरे गार्डन का हल देखिए कितना उजड़ा फुजड़ा है लेकिन फ्रेंड मैं इधर का लुक थोड़ा सा चेंज करने वाली हूं और जो ये ब्लैक में दिवाले दिख रही है नीचे से जो प्रेंड दिवाले की हार्डन का अबना है तो फाइनली मैंने इधर अपना जो भी प्लांट रखना था रख दिया और दिवाल भी ढग गई काफी अच्छा लग रहा है इधर और यही इन चीज मैं दूसरे तरफ भी करने वाली थी मुझे दूसरे तरफ की भी दिवाल ढखनी है तो मैं इधर भी वही प्रोसेस करू पटरा रखोंगे और गमले रखोंगे देखती हूँ इधर कभी दिवाल ढख जाता है या नहीं और फाइनली मैं सुबब से सोच लिया था मैंने कि आज मुझे गमलो को इधर से उधर इधर से उधर करना है तो मैं लग गई थी वही करने के लिए और दस बजे मैं लगी थ और चार बजे मुझे टाइम मिला इतना मैं थक गई थी यह सब करने में और फ्रेंड गार्डन में जब मैं काम करती हूँ ना तो पता नहीं चलता है कि कम मेरा टाइम इतना जादा भी दिया और यह सब गमले इधर से उधर करने में मेरा बेटा थोड़ा थोड़ी बहुत म एक एरिया और दूसरे एरिये में भी मैं लग गई थी और दीकि इस तरह से मैंने अपना गार्डन डेकोर कर लिया इधर का सारा प्लांट इधर लगा लिया मैंने और काफी कुछूरत अच्छा लुका रहा था यह प्लांट जो है जिने कम धूप की जरूरत होती है अभी कर दिया जहां अच्छी धूप आती है कलांचो गुलदावली य씨 अरे मैरी गॉल्ड य düş अरे प्लांट इधर कर दिया मैंने और फ्रेंड यह मुझे करना था लेकिन आजी मैंने खार दिवाली है तो थोड़ा ज़्यादा हो गया लेकिन कोई बात नहीं मैंने कर लिया पू अब मेरा गार्डन कैसा लग रहा है प्लीज कॉमेंट में बताईएगा बाई हथी गार्डनिंग